अस्सलाम वालेकुम students, welcome to another lecture in vector and tensor analysis. ये हमारे चैप्टर थ्री का लास्ट लेक्चर है और चैप्टर थ्री हमारा है वेक्टर डिफरेंशिएशन एंड इंटीग्रेशन। तो ये इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है जिसमें हम प्रॉब्लम थर्टी वन से लेके प्रॉब्लम फोर्टी तक का सोल्यूशन देखेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं प्रॉब्लम नंबर थर्टी वन से। तो यहाँ पे देखें आपको थ्री वेक्टर फंक्शंस दिए हुए हैं ए बी एंड सी, और आपने इन फंक्शंस के ऊपर गिवन इंटीग्रल्स को एवेल्युएट करना है। आप देखें फर्स्ट इंटीग्रल में जो आपके पास देखें फंक्शन है वो है a dot B cross C. तो ये बेसिकली आपको पता है कि ये वेक्टर्स ए बी और सी का स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है, ठीक है। और इसी तरह सेकंड पार्ट में हमने वेक्टर ए बी और सी का वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट है, ठीक है। तो इनके इंटीग्रल्स हमने एवेल्युएट करने हैं। तो पार्ट वन में स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट लेंगे और पार्ट टू में हम वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं with the solution of first part of the question. तो फर्स्ट पार्ट से हम स्टार्ट कर लेते हैं सोल्यूशन। तो सबसे पहले uh, हम एवेल्युएट कर लेते हैं A dot B cross C, जो कि क्या है जी, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है। इसको इस तरह भी आप लिख सकते हैं, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है वेक्टर फंक्शंस ए बी और सी का। अब आपको पता है scalar triple product basic vector आपने जब पढ़े थे तो उसमें आपने देखा था कि स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट को एवेल्युएट कैसे किया जा सकता है। तो बेसिकली हम इसको डिटर्मिनेंट की फॉर्म में एवेल्युएट कर सकते हैं, क्योंकि एक स्केलर है तो फाइनल आंसर हमारे पास वेक्टर नहीं होगा, एक स्केलर होगा। तो स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट में हम कैसे इसको एवेल्युएट कर लेंगे? सबसे पहले हम वेक्टर ए के जो कंपोनेंट्स हैं आई जे के कंपोनेंट्स वो लिख लेंगे। तो वेक्टर ए का हमारे पास जो आई कंपोनेंट है वो है टी और जे कंपोनेंट है इसका माइनस थ्री और इसका जो के कंपोनेंट है वो है टू टी। इस तरह हमारे पास जो वेक्टर बी है, वेक्टर फंक्शन बी है, उसका आई कंपोनेंट है वन और उसका जे कंपोनेंट है नेगेटिव टू और उसका के कंपोनेंट है टू। और फिर वेक्टर सी का जो आई कंपोनेंट है वो है three, J component is T और उसका के कंपोनेंट है नेगेटिव वन। तो अब सिंपली हमने इस डिटर्मिनेंट को एवेल्युएट कर लेना है, तो हमारे पास A dot B cross C या स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट आ जाएगा वेक्टर फंक्शंस ए बी और सी का। तो इस डिटर्मिनेंट को हम इजीली जो है वो एक्सपेंड कर सकते हैं, फर्स्ट रो से एक्सपेंड कर लेते हैं। तो एक्सपेंडिंग बाय फर्स्ट रो, Expanding by row one, first row से इसको एक्सपेंड करें तो क्या होगा, t times two by two determinant. तो यहाँ पे देखिए इस रो को भी डिलीट कर दें और कॉलम को भी डिलीट कर दें तो आपके पास टू बाई टू डिटर्मिनेंट बनेगा minus two two t negative one. और इसी तरह फिर नेगेटिव थ्री का नेगेटिव लेंगे तो ये प्लस थ्री हो जाएगा, प्लस थ्री। और अब आप टू बाई टू डिटर्मिनेंट क्या आएगा, इस रो को भी डिलीट करें कॉलम को डिलीट करें तो ये बनेगा one two three negative one और लास्ट में प्लस टू टी टाइम्स यहाँ पे टू बाई टू डिटर्मिनेंट क्या बनेगा, ये बनेगा जी by deleting first row and last column तो बनेगा one negative two three t. ठीक है, तो अब इनको फर्दर एक्सपेंड कर लेते हैं डिटर्मिनेंट्स को, टू बाई टू डिटर्मिनेंट्स को। तो टी टाइम्स ये कितना हो जाएगा, minus two times minus one is two, तो two minus t times two is two t. और इसी तरह three times one times negative one is minus one और फिर minus three times two is six और फिर लास्ट में plus two t times one times t is t and minus three times minus two तो ये प्लस सिक्स हो जाएगा। ओके, इसको फर्दर आप एक्सपेंड कर लें तो ये हो जाएगा two t minus two t squared minus, अब ये थ्री टाइम्स नेगेटिव सेवन तो ये माइनस ट्वेंटी वन हो जाएगा और ये plus two t squared plus twelve t. तो ये फर्दर सिंप्लीफाई होके क्या हो जाएगा जी, अब देखें यहाँ पे आ, ये दो टर्म्स जो है वो कैंसिल आउट हो जाएंगी, minus two t square and plus two t square. ठीक है, तो पीछे आपके पास जो two t plus twelve t तो ये कितना हो जाएगा, fourteen t minus twenty one ये बचेगा। तो this is A dot B cross C. तो ये हमने देखें ये वेक्टर फंक्शन फाइंड कर लिया। अब आपने इसका क्या करना था, इंटीग्रेट करना है इसको from one to two with respect to t. तो अब आप इसको इंटीग्रेट कर लें। So hence integral from one to two of A dot B cross C with respect to t is simply the integral from 1 to 2 of this function over here जो अभी हमने फाइंड आउट किया था, so 14t minus 21. Okay, now let's integrate this. तो क्या आता है इंटीग्रेट करने के बाद आपके पास 14t का इंटीग्रल क्या होगा विद रिस्पेक्ट टू t, तो 14t स्क्वायर ओवर 2 हो जाएगा और 21 का इंटीग्रल होगा 21t और इसको हमने एवेल्युएट कर लेना है जी फ्रॉम 1 टू 2। थोड़ा सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं एवेल्युएट करने से पहले। तो seven t squared minus twenty one t from one to two, तो पहले इसमें टू प्लग इन कर लें थ्रू आउट टी की जगह, तो क्या हो जाएगा seven times two squared minus twenty one times two, और फिर नेगेटिव करेंगे तो और वन प्लग इन कर लेंगे टी की जगह तो minus seven times one squared, minus करने से यहाँ का जो माइनस ये प्लस हो जाएगा और फिर ट्वेंटी वन टाइम्स वन। तो सिंप्लीफाई कर लें क्या आता है, तो seven times four is twenty eight minus twenty one times two forty two minus seven plus twenty one, तो ये कितना बनता है, तो ये बनता है जी फोर्टी नाइन माइनस फोर्टी नाइन, तो ये बन जाता है ज़ीरो। ओके, सो हमारा फाइनल आंसर क्या हुआ, सो इंटीग्रल क्या आ गया, ये ज़ीरो आ गया। Okay, hence integral from one to two of a dot b cross c, so this integral is equal to so 0, so this is our answer. ये तो था फर्स्ट पार्ट। अब हम सॉल्व करेंगे सेकंड पार्ट को। तो अब सेकंड पार्ट में देखें, सबसे पहले हमने एवेल्युएट कर लेना है A cross B cross C। अब A cross B cross C जो है ये vector ट्रिपल प्रोडक्ट कहलाता है। तो इसमें भी हम फार्मूला यूज़ कर लेंगे सिंपल vector analysis का, और फिर उस फार्मूला की मदद से हम इजीली पहले इसको vector ट्रिपल प्रोडक्ट को एवेल्युएट कर लेंगे और फिर हमारे पास जो फंक्शन आएगा फिर उसको हम इंटीग्रेट कर लेंगे फ्रॉम वन टू टू। अब हम प्रॉब्लम नंबर थर्टी वन का जो सेकंड पार्ट है इसको सॉल्व करेंगे और इंटीग्रल कैलकुलेट करेंगे from one to two of A cross B cross C. So the second part of the question. अच्छा, यहाँ पे जो हमने इंटीग्रल कैलकुलेट करना है वो है जी one to two of A cross B cross C। लेकिन अगेन इंटीग्रल कैलकुलेट करने से पहले हम A cross B cross C को पहले एवेल्युएट करेंगे। तो अब A cross B cross C को हमने एवेल्युएट कर लेना है। अब जैसे कि आपको पता है कि A cross B cross C को vector ट्रिपल प्रोडक्ट कहा जाता है। जिस तरह के फर्स्ट पार्ट में A dot B cross C scalar triple product था, तो इसी तरह A cross B cross C जो है ये vector ट्रिपल प्रोडक्ट है। तो इसको एवेल्युएट करने के लिए हम फार्मूला यूज़ करेंगे, vector analysis का फार्मूला है A cross B cross C को हम इस तरह लिख सकते हैं, A dot C times B minus A dot B times C। तो ये फार्मूला हम यूज़ करेंगे। अब क्योंकि vector ट्रिपल प्रोडक्ट है ये, तो इसका जो आंसर आएगा, इसका जो एवेल्युएट करके जो इसका सिंप्लीफाइड फॉर्म आएगी वो एक vector होगा, क्योंकि ये एक vector ट्रिपल प्रोडक्ट है। अब A dot C times B करें अब ए डॉट सी जब आप करेंगे तो यहाँ पे एक स्केलर आएगा, नंबर आएगा और वो नंबर जो है वो vector बी से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, स्केलर मल्टीप्लिकेशन हो जाएगी। अब ए डॉट सी क्या होगा जी, तो ये ये सारी आप राइट हैंड साइड जो है इसको एवेल्युएट करें। तो अब ए डॉट सी, अब आपने vector ए और vector सी का डॉट लेना है, ठीक है। तो vector ए और vector सी का डॉट प्रोडक्ट आप कैसे लेंगे, तो आपको पता है कि इनके करस्पॉन्डिंग कंपोनेंट्स को मल्टीप्लाई करके आप ऐड करते जाएंगे। तो अब इस तरह टी जो आई कंपोनेंट टी है ये मल्टीप्लाई हो जाएगा इसका आई कंपोनेंट थ्री के साथ, इस तरह माइनस थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा टी के साथ और टू टी मल्टीप्लाई हो जाएगा माइनस वन के साथ। तो ए डॉट सी क्या होगा फिर, तो ए डॉट सी हो जाएगा आपके पास three t minus three t and minus two t, तो ये ए डॉट सी हो गया टाइम्स बी vector, और बी vector क्या था i minus two j plus two k. अब इसी तरह अब ए डॉट बी क्या होगा, फर्स्ट टू वेक्टर्स का डॉट लें तो ये हो जाएगा t plus six plus four t, तो ये ए डॉट बी हो गया और इसको सी vector से मल्टीप्लाई कर लेंगे, so three i plus t j minus k, ठीक है। तो ये हमारे पास ये आगे इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर लें। अब three t minus three t minus two t ये सिंप्लीफाई होकर माइनस टू टी हो जाएगा times i minus two j plus two k, तो यहाँ पे ये हो जाएगा five t plus six times three i plus t j minus k. अब इनको फर्दर एक्सपेंड करें तो ये क्या हो जाएगा जी minus two t i plus four t j minus four t k, और यहाँ माइनस फाइव टी को vector से मल्टीप्लाई करें इससे तो क्या हो जाएगा minus fifteen t i minus five t square j plus five t k, और इस तरह माइनस सिक्स को मल्टीप्लाई करें तो minus eighteen i minus six t j plus six k, तो ये हो गया। अब i component j component k components को कंबाइन कर लें और सिंप्लीफाई कर लें तो ये हो जाएगा माइनस टू टी और सेकंड आई कंपोनेंट हमारे पास है माइनस फिफ्टीन टी और फिर आई कंपोनेंट हमारे पास माइनस एटीन, इसको इस तरह लिख सकते हैं टाइम्स आई। और इसी तरह जे कंपोनेंट्स ले लें तो four t first j component है, फिर उसके बाद है जी माइनस फाइव टी स्क्वायर और फिर जे कंपोनेंट है माइनस सिक्स टी, तो ये टाइम्स जे हो जाएगा। और इसी तरह के कंपोनेंट्स देख लें, अब फर्स्ट के कंपोनेंट है हमारे पास माइनस फोर टी, फिर के कंपोनेंट है प्लस फाइव टी और फिर के कंपोनेंट है प्लस सिक्स।
इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर सकते हैं हम, तो ये हो जाएगा minus seventeen t minus eighteen plus ये हो जाएगा minus two t minus five t square और ये फिर लास्ट में हो जाएगा जी प्लस टी प्लस सिक्स। तो ये हमारे पास आ गया जी A cross B cross C. ठीक है, अब इंटीग्रल ले लेंगे इसका। So integral from one to two of A cross B cross C क्या होगा, तो हमने राइट हैंड साइड को क्या कर लेना है, यहाँ पे इंटीग्रेट कर लेना है with respect to t from one to two. तो ये हो जाएगा इस सारे का integral. So with respect to t इसको इंटीग्रेट कर लेंगे। अच्छा जी, अब इसको कंपोनेंट वाइज इंटीग्रेट करें तो क्या होगा जी इंटीग्रल। अब minus seventeen t minus eighteen को इंटीग्रेट कर लें तो ये हो जाएगा minus seventeen t square over two minus eighteen t times I. इस तरह जे कंपोनेंट को इंटीग्रेट करें तो ये हो जाएगा minus two t square over two minus five t cube over three times j. और के कंपोनेंट को इंटीग्रेट करें तो टी का इंटीग्रल क्या आएगा, टी स्क्वायर ओवर टू और प्लस सिक्स टी टाइम्स के। तो इंटीग्रेशन हो चुकी है। अब इस सारी चीज़ को हमने एवेल्युएट कर लेना है लिमिट्स पे फ्रॉम वन टू टू। ठीक है, तो अब थ्रू आउट आप क्या करेंगे, पहले अपर लिमिट पुट करेंगे, टी की जगह टू पुट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा minus seventeen by two times two squared minus eighteen times two. तो ये बनेगा आई कंपोनेंट यहाँ पे, और फिर सेकंड में ये क्या बनेगा जी minus two t square by two, तो ये माइनस टी स्क्वायर हो जाएगा, तो माइनस टी स्क्वायर्ड और minus five by three t cube है, तो टी की जगह टू पुट कर रहे हैं हम, तो ये जे हो जाएगा। और फिर इसी तरह ये हो जाएगा जी के कंपोनेंट में टी स्क्वायर बाई टू, तो two square by two plus six times t, t is two again, तो ये के हो जाएगा। तो ये हमने अपर लिमिट पुट कर ली। अब हम माइनस करेंगे और लोअर लिमिट पुट करेंगे। अब करेंगे माइनस और लोअर लिमिट पुट करेंगे तो ये सारा कंपोनेंट जो है वो जब नेगेटिव होगा तो आपको पता है कि इसके साइंस जो हैं वो रिवर्स हो जाएंगे, ठीक है ना।
या इधर ही माइनस कर लेते हैं, बाद में फिर इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे। तो ये हो जाएगा माइनस, और अब क्या पुट करेंगे यहाँ पे जी वन, तो ये हो जाएगा minus seventeen by two times one का स्क्वायर, तो वन ही हो जाएगा, और फिर minus eighteen times t, eighteen times one ये एटीन हो जाएगा आई, और इसी तरह फिर माइनस ये हो जाएगा minus two t square by two, तो ये माइनस टी स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर वन आ जाएगा, और माइनस फाइव बाई थ्री हो जाएगा ये टाइम्स जे, और फिर माइनस और ये हो जाएगा one by two plus six times k. अब सारे आई कंपोनेंट्स को इकट्ठा कर लें, जे कंपोनेंट्स को और के कंपोनेंट्स को, तो ये कितना होगा जी minus seventeen by two times four minus thirty six, ये ये वाला आई कंपोनेंट हो गया, और दूसरा आई कंपोनेंट हमारे पास ये, उसको भी इकट्ठा करके लिख देते हैं, तो ये हो जाएगा plus seventeen by two plus eighteen. तो अब ये देखें हमारे पास ये सारा आई कंपोनेंट बन गया। इस तरह जे कंपोनेंट यहाँ से पहले जे कंपोनेंट ये वाला ले लेते हैं, तो ये क्या बनेगा माइनस टू का स्क्वायर, तो minus four minus five by three times eight, और दूसरा जे कंपोनेंट है ये ये ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा plus one plus five by three times j. इस तरह के कंपोनेंट फर्स्ट ये ले लेते हैं, टू का स्क्वायर बाई टू, तो ये हो जाएगा टू प्लस ट्वेल्व, और ये के कंपोनेंट इसका minus one by two minus six. अब इन कंपोनेंट्स को फर्दर हम सिंप्लीफाई करते हैं तो हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पे मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड करूँगा, जल्दी जल्दी इसको इवैल्यूएट कर लेता हूँ ताकि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। तो फाइनली ये हमारे पास इंटीग्रल आ गया, hence integral from one to two of A cross B cross C. तो ये हमारे पास फाइनल इंटीग्रल क्या बना विद रिस्पेक्ट टू टी, तो ये बना जी minus eighty seven by two i minus forty four by three j plus fifteen by two k. So this is our final answer. This is problem number thirty two. Problem thirty two पे आ जाते हैं और यहाँ पे हमने इंटीग्रल एवेल्युएट करना है zero to seven r dot d r by d t d t, इस इंटीग्रल को एवेल्युएट करना है। अच्छा, तो यहाँ पे हम इंटीग्रल कैलकुलेट करेंगे zero to seven r dot d r by d t with respect to t. अच्छा, अब ये जो हमारे पास जिसको ब्रैकेट में मैंने एक्सप्रेशन को रखा है, पहले हम ये जो है एवेल्युएट करेंगे r dot d r by d t, ठीक है। लेकिन उसके लिए यहाँ पे हम फार्मूला यूज़ करेंगे और मैं जल्दी जल्दी उस फार्मूला को डिराइव करके आपको बता देता हूँ। देखें, अगर हम डेरिवेटिव लें d by d t of r dot r, तो d by d t of r dot r लें तो ये देखें किसके इक्वल होगा, ये हो जाएगा r times derivative of r plus derivative of r times r, ये होगा। अब देखें दोनों टर्म सेम है तो ये एडअप होके क्या हो जाएगा, two r d r by d t, ये हो जाएगा। इस तरह फिर क्या हुआ जी, so derivative of r dot r किसकी इक्वल हुआ, two r d r by d t. तो इस तरह यहाँ से फिर r d r by d t की वैल्यू हमें क्या मिलेगी, टू को मैं लेफ्ट हैंड साइड पे लाऊं तो ये क्या हो जाएगा, one over two d by d t of r dot r. So r times d r by d t किसकी इक्वल हो गया, लेफ्ट हैंड साइड के, तो हम इसको देख लेंगे। So r dot d r by d t किसकी इक्वल होगा, so that is equal to one over two d by d t of r dot r, तो इसकी इक्वल हो गया, ठीक है। अब लेफ्ट हैंड साइड का हमने इंटीग्रल इवेल्युएट करना है फ्रॉम जीरो टू सेवन, तो zero to seven r dot d r by d t, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू टी। तो ये सिंपली किसकी इक्वल होगा, राइट हैंड साइड का इंटीग्रल। तो यहाँ पे हमने इंटीग्रल ले लेना है zero to seven of one over two d by d t r dot r. तो सिंपली ये इंटीग्रल अब हमने जो है वो एवेल्युएट कर देना है। अच्छा, तो ये किसकी इक्वल होगा, इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, वन ओवर टू को मैं बाहर ले आता हूँ, integral from zero to seven of d by d t of r dot r. अब आपको पता है कि यहाँ पे डेरिवेटिव और इंटीग्रल कैंसिल आउट हो जाएंगे, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, ठीक है, इंटीग्रल और डेरिवेटिव कैंसिल आउट हो जाएंगे, पीछे आर डॉट आर बचेगा, लेकिन उसको हमने एवेल्युएट करना होगा, लिमिट्स पुट करनी होंगी जीरो टू सेवन, ठीक है। तो किसकी इक्वल हो गई, सिंपली वन ओवर टू, ठीक है, आर डॉट आर, और इसका एवेल्युएट कर देना है हमने लिमिट्स जीरो टू सेवन पे। यहाँ पे इंटीग्रल जो आया है वो आया है आर डॉट आर आया है, और इस इंटीग्रल को हमने जीरो टू सेवन एवेल्युएट कर देना है। तो इसको हम इस तरह करेंगे वन ओवर टू, और पहले हम क्या करेंगे जी, अपर लिमिट पुट करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा आर, आर क्योंकि फंक्शन ऑफ टी होता है, आर ऑफ टी होता है, तो अब ये क्या हो जाएगा आर ऑफ सेवन, ठीक है, डॉट आर सेवन, यानी दोनों में जहाँ पे r of t r of t में हमने सेवन पुट कर लिया और फिर माइनस करेंगे, और इस तरह r zero dot r of zero, तो ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाएगा। तो अब हमने ये ये चीज़ें एवेल्युएट करनी है और यहाँ पे इंसर्ट कर देनी है, ठीक है। तो अब देखें पहले हमने एवेल्युएट करने हैं जी r of seven dot r of seven, तो ये चीज़ हमने एवेल्युएट करनी है।
तो अब देखिए ऊपर आपको are of seven vector दिया हुआ था। Are of seven vector किसकी इक्वल है? So r of seven vector किसकी इक्वल है जी? I plus eight j plus nine k. तो ये किसकी इक्वल है जी? तो are of seven किसकी इक्वल था जी? I plus eight j plus nine k, ये are of seven है, इसको इसी के साथ डॉट ले लेना है इसका। So I plus eight j plus nine k, और अगर हम इसका डॉट प्रोडक्ट लें तो क्या आएगा हमारे पास? ये आएगा one times one plus eight times eight plus nine times nine, so which is equal to one plus sixty four plus eighty one. तो ये किसके इक्वल होता है जी? ये होगा वन फोर्टी सिक्स के। अब इसी तरह हमने r of zero dot r of zero calculate करना है। अब देखें are of zero vector आपको स्टार्ट में क्या दिया हुआ था? Five i minus three j plus two k, तो ये आपने लेना है five i minus three j plus two k. तो ये are of zero है, इसको इसी के साथ डॉट कर देना है। तो ये डॉट प्रोडक्ट लेने के बाद क्या आएगा हमारे पास? ये आएगा जी five times five minus three times minus three plus two times two, तो ये बनेगा जी twenty five plus nine plus four, so which is equal to thirty eight. अब ये values r of seven dot r of seven, r of zero dot r of zero, ये उठा के हम यहाँ प्लग इन कर देंगे तो हमारे पास इंटेग्रल आ जाएगा। और लेफ्ट हैंड साइड पे हमारे पास इंटेग्रल था, तो integral integral zero to seven r dot d r by d t with respect to t, तो ये किसके इक्वल था? One over two into r of seven dot r of seven minus r of zero dot r of zero. तो वैल्यूज इनके प्लग इन कर लें। R of seven dot r of seven की वैल्यू थी वन फोर्टी सिक्स और minus r of zero dot r of zero की वैल्यू थी थर्टी एट। तो ये सिंप्लीफाई कर लें तो वन ओवर टू, तो one forty six minus thirty eight कितना बनेगा? ये बन जाएगा जी one zero eight, so which is equal to half of one zero eight which is equal to fifty four. तो इस तरह इंटेग्रल हमारे पास क्या आएगा? Fifty four. Okay, so integral from zero to seven r dot d r by d t with respect to t, so this thing is equal to fifty four. तो ये हमारा यहाँ पे आंसर आ गया। So this is our answer.
Solve the differential equation second derivative of r with respect to t is equal to a t plus b. तो ये डिफरेंशियल इक्वेशन हमें दी हुई है और इसको हमने सॉल्व करना है। और इनिशियल कंडीशंस हमारे पास क्या दी हुई हैं, that r and dr by dt are both zero when t is equal to zero. तो ये इनिशियल कंडीशंस हैं। तो डिफरेंशियल इक्वेशन को हमने सॉल्व करना है। तो डिफरेंशियल इक्वेशन क्या है हमारे पास, तो ये है जी second derivative of r with respect to t is equal to vector a times t plus vector b। तो ये एक डिफरेंशियल इक्वेशन है, इसको हमने सॉल्व करना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम सिंपल इंटीग्रेशन यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो uh, अब हम दोनों साइड्स को इंटीग्रेट कर लेंगे with respect to t। So integrate both sides with respect to t। तो लेफ्ट हैंड साइड का इंटीग्रल ले लेंगे, तो integral d two r by d t square with respect to t, और राइट हैंड साइड का भी इंटीग्रल ले लेंगे a t plus b with respect to t। अच्छा, अब लेफ्ट हैंड साइड में देखें एक डेरिवेटिव और इंटीग्रल कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो हमारे पास क्या बचेगा, सिंगल डेरिवेटिव बचेगा d r by d t, और राइट हैंड साइड पे इंटीग्रल ले लें तो क्या होगा, ये होगा a times t square by two और प्लस बी ऑफ टी। तो प्लस यहाँ पे जो कांस्टेंट आएगा तो वो एक फंक्शन होगा प्लस के, और यहाँ पे याद रखने के ये जो के है ये इसको हम कहेंगे कांस्टेंट फंक्शन। तो ये सबसे पहले हमने एक कांस्टेंट फंक्शन कैलकुलेट करना है। इसके लिए हम इनिशियल कंडीशंस यूज करते हैं कि it is given that both r and dr by dt are zero when t is zero। तो dr by dt zero है जब t zero है। तो इसमें t को ज़ीरो पुट करें और dr by dt को ज़ीरो पुट करें तो क्या बनेगा, so zero is equal to a by two times zero b times zero और प्लस के। तो zero is equal to zero plus zero, तो एवरीथिंग ज़ीरो, तो k की वैल्यू भी आ जाएगी ज़ीरो। तो k जब ज़ीरो होगा तो इस तरह d r by d t हमारे पास क्या बन जाएगा, यहाँ से k को ज़ीरो पुट करें तो ये बन जाएगा a by two t square plus b times t, और k जो था वो ज़ीरो था। तो ये हमारे पास ये फंक्शन बन गया d r by d t. अब इसको हमने r कैलकुलेट करना है, सॉल्व करना है r के लिए, तो फर्दर इंटीग्रेट कर लेंगे। ठीक है, integrate again, integrate both sides again with respect to t।
तो ये हो जाएगा r is equal to integral of a by two t square plus b t, तो इस सारे का इंटीग्रल। ठीक है, अब इसको जब इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आएगा, तो there is equal to a by two t cube by three plus b into t square by two, और यहाँ पे अगेन कांस्टेंट फंक्शन, सपोज इसको मैं के वन ले लेता हूँ, तो ये आ गया आर। तो अब के वन निकालने के लिए अगेन इनिशियल कंडीशन क्या थी कि जब टाइम ज़ीरो था तो आर भी ज़ीरो था। जब ये सारा कुछ पुट करें तो zero is equal to zero plus zero plus k one, इस तरह के वन भी हमारा क्या हो जाता है ज़ीरो। तो इस तरह आर फंक्शन जो बना, सो आर ऑफ टी, ये क्या बना a by two t cube by three plus b by two t square. तो ये हमारा पास ये सोल्यूशन आ गया डिफरेंशियल इक्वेशन का। इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, r of t is equal to a by six t cubed plus b by two t square. तो ये हमारे पास आ गया जी solution of the differential equation.